हाय फ्रेंड्स, मेरे girlsbeautyhost चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, चेहरे की सुंदरता और निखार पाने के लिए अनेक तरीके अपनाए जाते हैं, जैसे कि चेहरे पर टमाटर लगाना भी एक ऐसा तरीका है जो कि काफ़ी लोकप्रिय है और यह त्वचा के लिए एक बहुत ही अच्छा होता है। इसमें vitamin C, vitamin A, vitamin K, lycopene और अन्य पोषक तत्वों से भरा होता है, जो कि पोषक तत्व त्वचा को स्वस्थ और चमकदार भी बनाने में मदद करता है। टमाटर में मौजूद विटामिन सी त्वचा के लिए उत्तम होता है, बहुत लोगों को नुकसान भी पहुंचाता है। तो टमाटर कौन सा स्किन वाले को नहीं लगाना चाहिए वो इस वीडियो में हम जानेंगे आज। उससे पहले नए हैं मेरे चैनल पर तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए फ्रेंड्स, और बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। बहुत लोगों को टमाटर से एलर्जी होती है, उन लोगों को जिनकी त्वचा हल्की होती है, यानी जिनकी त्वचा बहुत पतली होती है, उन लोगों को टमाटर से एलर्जी हो सकती है। एक्जिमा या सोराइसिस जैसे त्वचा वाले लोगों के लिए भी चेहरे पर सीधे टमाटर नहीं लगाना चाहिए, उससे बचना चाहिए, क्योंकि टमाटर में सैलिसिलेट एक एमाइन जैसे एजेंट होते हैं जो ऐसे में चेहरे को चुभन चुभन दे सकता है, जलन भी हो सकता है। और बहुत सारे स्किन पर लगाने से भी चेहरे सूखापन या पपड़ीदार हो सकता है, खासकर पहले से ही जिसका स्किन सूखा संवेदनशील त्वचा वाले होते हैं व्यक्ति, और उनको पहले से ही पता होता है अपनी त्वचा की सहनशीलता के बारे में, उन लोगों को टमाटर लगाने से ज़रूर बचना चाहिए, नहीं तो स्किन को और नुकसान पहुंचा सकता है। और जिन लोगों को टमाटर सूट करता है, यानी कि जो सही तरीके से इनका उपयोग करता है, इनके लिए मौजूद विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट त्वचा के स्वास्थ्य में सुधार करते हैं। पोषक तत्वों से भरपूर टमाटर न केवल हम लोग खाने में शामिल करते हैं, ये हमारे सेहत के लिए तो अच्छा होता ही है, और त्वचा पर भी लगाने की बात आती है तो ये पूरी तरह से चेहरे को सुधार भी करते हैं। टमाटर त्वचा के लिए एक अद्भुत प्राकृतिक उपाय है जो त्वचा को मुलायम, सुंदर और ताजगी देते हैं। लेकिन इनके साथ ही इनके इस्तेमाल से होने वाले नुकसानों के बारे में भी जानना भी बहुत महत्वपूर्ण है। और टमाटर में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट अपने शीतलपन प्रभाव से, अपने गुणों के कारण धूप से झुलती त्वचा को आराम देते हैं। टमाटर में मौजूद एंजाइम त्वचा को धीरे धीरे एक्सफोलिएट करने में मदद करता है। त्वचा पर जमे हुए धूल मिट्टी को गंदगी से भी छुटकारा दिलाता है। और आप डायरेक्ट टमाटर लगाने के बजाय आप टमाटर पर थोड़ा सा एलोवेरा जेल या नारियल का तेल इसमें डालकर आप चेहरे पर हल्के से लगा सकते हैं। और यदि आप स्क्रब करना चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा चीनी का पाउडर भी मिलाकर इसको चेहरे पर हल्के हाथों से रगड़ें तो आपके चेहरे पर स्क्रब भी होगा। और इस स्क्रब से त्वचा का मृत त्वचा कोशिकाएँ खत्म हो जाएगी और त्वचा चमकदार और ताज़ा दिखेगी। I hope कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगेगी तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग इसी तरह से खुश रहें। Thank you, bye.